हेलो फ्रेंड्स, आज हम दोस्तों पढ़ेंगे the trumpet Mojor, जिसे लिखा था Thomas Hardy ने। दोस्तों Thomas Hardy ने इसे पब्लिश कराया था 1880 में, जब चल रहा था नेपोलिक वॉर ब्रिटिश में। यहाँ पे दो लोगों की लड़ाई चल रही थी दोस्तों, ब्रिटिशर्स और नेपोलियंस में। तो ये उस समय का नोवेल है दोस्तों। ये यूनिक नोवेल इसलिए है क्योंकि Thomas Hardy ने सिर्फ एक ही हिस्टोरिकल नोवेल लिखा था और उनका एकमात्र हिस्टोरिकल नोवेल यही है जिसका नाम है the trumpet Mojor. तो दोस्तों इसमें एक कहानी दिखाई गई है एक लड़की की और उसकी एक विधवा माँ है, और ये कहानी चलती है इसी हीरोइन यानी कि इसी लड़की के इर्द गिर्द। इसके लाइफ में क्या होता है आइए हम जानते हैं, लेकिन पहले हम Thomas Hardy के बारे में जान लेते हैं जिससे हमें यह नॉवेल अच्छे से समझ में आ जाए। तो Thomas Hardy के लाइफ में उनका जन्म हुआ 2 जून 1840 में और उनका मृत्यु हो गई 11 जनवरी 1928 में, जब वो यूके में रहते थे। वो नॉवलिस्ट थे, पोएट थे और शॉर्ट स्टोरी राइटर भी थे दोस्तों। उनकी एक बेस्ट फेमस नोटेबल वर्क थी जिसका नाम था the Major of Casterbridge. तो आइए दोस्तों, ये तो हो गया Thomas Hardy के बारे में। अब हम स्टार्ट करते हैं इस स्टोरी को। स्टोरी की शुरुआत होती है हीरोइन से, और इस हीरोइन का नाम होता है दोस्तों एनी गार्लैंड। एनी गार्लैंड रहा करती थी फ्लोर मिल के नाम की एक जगह पे जो कि लंदन में है, और यह अपनी विधवा माँ के साथ रहा करती थी। जिस फ्लैट या फिर जिस जगह ये रहा करती थी उसका एक ओनर था, मालिक था उस जगह का, जिसका नाम था मिलर विलियम लवडे। अब मिलर विलियम लवडे जो होता है दोस्तों, वो एक सुलझा हुआ आदमी होता है और कहानी आगे बढ़ती है। कहानी में दिखाया आगे जा ये जाता है कि यह वक्त है 1804 का, जिस वक्त इंग्लैंड काफ़ी ज़्यादा डर के माहौल में है क्योंकि अब नेपोलियंस का अटैक का टाइम आ गया है, और इसी डर के माहौल में पनपती है एक लव स्टोरी। एनी जो है दोस्तों वो काफ़ी खूबसूरत सी लड़की थी जिसकी तरफ अट्रैक्ट हो जाता है जॉन लवडे। जॉन लवडे कौन होता है दोस्तों? ये जो एनी के ओनर हैं यानी मालिक हैं घर के, उनका नाम था मिलर, मिलर विलियम लवडे। उसी का बेटा होता है दोस्तों जॉन लवडे। अब जॉन लवडे जो होता है दोस्तों वो ब्रिटिश रेजिमेंट का एक वर्कर होता है और ये अट्रैक्ट हो जाता है एनी की खूबसूरती को देख करके। ये उससे प्यार करने लगता है और एनी भी इसके तरफ खींचा चली आती है। ये काफ़ी कोशिश करता है तो वो भी मान जाती है क्योंकि वो ओनर का बेटा होता है।
अब अचानक ये पता चलता है स्टोरी में दोस्तों कि एक फेटस नाम का, फेटस डेरीमन का नाम का एक ऑफिसर है, वो भी एने को लाइक करता है, पर एने उसे जानती ही नहीं तो वो उसे प्यार नहीं करती। वो प्यार करती है जॉन लवडे से। उनकी लव स्टोरी आगे बढ़ रही होती है कि तभी एनी की जो विधवा मदर होती है दोस्तों, वो अट्रैक्ट हो जाती है मिलर विलियम लवडे यानी कि ओनर से। अब ओनर से इसका रिलेशन हो जाता है तो वो कहती है कि हम अपने बच्चों की शादी कर देते हैं, पर तभी ट्विस्ट आता है कहानी में कि मिलर जो है वो प्यार करने लग जाता है एनी की मदर से। अब दोस्तों इन दोनों की अगर कुछ हो जाए शादी वगैरह तो ये दोनों तो भाई बहन हो जाएंगे। तो इस वजह से एनी जो है अब जॉन लवडे को छोड़ करके फेटस, फेटस डेरेमन के पास आ जाती है कि ये तो मेरा भाई नहीं लगेगा। और ये होता है दोस्तों स्क्वायर का नेफ्यू। स्क्वायर कौन है ये आगे हम जानेंगे। अचानक फिर एंट्री होती है बॉब लवडे की। बॉब लवडे कौन है दोस्तों? जॉन लवडे का भाई और मिलर विलियम लवडे का दूसरा बेटा। अब जो बॉब लवडे होता है ये काफ़ी हैंडसम सा आदमी होता है दोस्तों। और इस सारे स्टोरी के बीच में अब एक नया कैरेक्टर आया है। अब ये जो लव ट्रायंगल जो हुआ था दोस्तों जॉन लवडे और एने के बीच में, ये काफ़ी अब टूटने लगता है और अब स्टोरी जो है वो इसमें सेट हो जाती है कि फेटस से वो लव करने लगी थी, पर एनी जब उस हैंडसम बॉब लवडे को देखती है तो वो फेटस को भी छोड़ देती है और कहती है वाह कितना खूबसूरत ये नौजवान है और कितना अच्छा नेवी के ड्रेस में है। बॉब लवडे जो होता है दोस्तों वो नेवी का एक ऑफिसर होता है और अब वो छुट्टी में आया हुआ होता है। अब जब वो एंट्री करता है घर पे तो एने तो काफ़ी ज़्यादा लव में उसके पड़ जाती है, पर अचानक वहाँ पे एक लड़की आती है। जैसा कि आप पिक्चर में देख रहे हैं, एक पीछे से उस नेवी मैन के साथ एक लड़की आती है जिसका नाम होता है मटिल्डा। अब मटिल्डा को देखकर एने काफ़ी ज़्यादा मुंह बनाने लगती है, जैसा आप पिक्चर में देख सकते हैं मुंह बना रही है वो, और वो गुस्से से मटिल्डा को देखने लगती है। पर मटिल्डा जब उसके घर पहुंचती है यानी कि बॉब लवडे के, तो वो कहती है अरे कहीं तुम मेरे बॉब, मेरे बचपन के दोस्त तो नहीं हो, क्योंकि तुम्हारी पिक्चर तो वैसे ही मिल रही है। जवानी में थोड़ा फेस अलग हो जाता है दोस्तों, इसलिए वो अभी तक पहचान नहीं पा रही थी। पर जैसे ही वो उसके घर के पिक्चर्स को देखती है वो पहचान जाती है कि यही मेरा बचपन का दोस्त बॉब है, और वो भी मटिल्डा को पहचान जाता है। कहानी आगे बढ़ती है दोस्तों। अब कहानी में आता है दोस्तों मोड़। जॉन जो होता है दोस्तों वो काफ़ी ज़्यादा जलने लगता है अपने ही दोस्त छोटे भाई बॉब से, और वो अब कहता है कि जॉन अपने छोटे भाई से कहता है बॉब से कि अब मटिल्डा को जाने दो उसके घर में, वो फिर आ जाएगी। और जॉन के इस रवैये से बॉब काफ़ी ज़्यादा गुस्सा होने लगता है, पर वो कुछ नहीं कर सकता था क्योंकि जॉन उसका बड़ा भाई था। उसके बाद जॉन का वक्त आ जाता है, उसे जाना पड़ता है वापस ब्रिटिश आर्मी में। दोस्तों वो ब्रिटिश ऑफिसर था तो उसका बुलावा आ जाता है और जॉन को जाना पड़ता है। पर जॉन के जाने से किसी को ज़्यादा दुख नहीं था क्योंकि उसका भाई तो उससे नाराज़ था क्योंकि उसने मटिल्डा को जाने को कह दिया था। और एनी जो है वो अब इससे प्यार करती ही नहीं थी जॉन से, वो प्यार करने लगी थी उसी के छोटे भाई बॉब से। अब एनी जो है दोस्तों वो काफ़ी ज़्यादा फ्री हो चुकी थी क्योंकि जॉन तो चला गया था ब्रिटिश आर्मी में और बॉब अब अकेला था और मटिल्डा को भी जॉन ने भेज दिया था। अब क्या करती है ये एनी कि बॉब को है ना बाय हुक और बाय क्रुक, यानी कि जैसे भी हो, साम दाम दंड भेद जो भी लगे वो लगा के बस उसे बॉब को पाना था। वो अपनी तरफ खींच रही थी बॉब को, जैसा कि आप पिक्चर में देख सकते हैं। वो अपने आप को बॉब की तरफ खींच रही थी और बॉब को भी अपनी ओर खींचने का कोशिश कर रही थी। और इधर वो लेटर भी लिख देती है जॉन को कि तुमने जो मटिल्डा को भेजा है वो गलत था, क्योंकि मुझे लगता है कि बॉब जो है वो मटिल्डा को ही चाहता था और वो लोग दोनों शादी करके खुश भी रहते हैं। पर इस लेटर को जॉन जो है वो अलग मीनिंग में ले लेता है। जॉन सोचता है कि कहीं एने भी फिर से मुझसे प्यार में तो नहीं पड़ गई जो मुझे लेटर भेजा है। अब इधर कहानी में ये जो फेटस था दोस्तों, इसे तो हमने भूल ही गया। फेटस जो है वो भी तो एने से प्यार करता था। तो ये फेटस क्या करता है, अपने स्क्वायर नेफ्यू यानी कि स्क्वायर नाम का एक चाचा रहता है इसका फेटस का, उसको भेजता है। अब स्क्वायर जो होता है ना दोस्तों, उसकी काफ़ी ज़्यादा वसीयत होती है। तो वो एने को बोलता है कि तुम जो जॉन के साथ प्यार का बात कर रही थी, जिससे तुम्हें लगता है कि ये जो घर के मालिक तुम बन जाओगी क्योंकि इस मालिक के बेटे से तुम शादी कर लोगी, तो ये इससे भी ज़्यादा मेरे पास प्रॉपर्टी है, मेरा नाम स्क्वायर है और मैं फेटस का अंकल हूँ, ये देखो मेरी वसीयत। पर एने को इस चीज़ पे ज़रा भी इंटरेस्ट नहीं होता दोस्तों। वो उठाती है और उसके अंकल का जो वसीयत होता है उधर उधर फेंक देती है और किसी औरत को वो मिल जाता है। अब कहानी टर्न होती है दोस्तों इधर अचानक ये खबर आती है कि एने के मदर जो है, जो विधवा माँ थी, वो मिलर के साथ यानी कि मिलर, मिलर विलियम लवडे के ओनर के साथ इतना इंगेज हो गई कि वो दोनों ने शादी कर ली। अब कहानी में ये दिखाया जाता है दोस्तों कि अचानक न्यूज़ आती है कि इंग्लैंड जो है वो अब काफ़ी डर के माहौल में हो गया है, तो आप सतर्क रहें क्योंकि यहाँ पे कभी भी अटैक हो सकता है नेपोलियंस का। और तभी फेटस जो होता है वो एक प्लान बनाता है, वो थोड़ा ड्रिंक कर लेता है और एनी को लेकर के एक कमरे में चला जाता है चुपके से, उसे बुड़बक बना के। अब एनी जो होती है दोस्तों वो रूम में फेटस के साथ चली जाती है क्योंकि वो उसके बहाना बनाया हुआ रहता है। और तभी वहाँ आ जाता है जॉन, और जॉन जब देखता है कि एनी और फेटस वहाँ पे अकेले थे रूम में, तो उसे काफ़ी ज़्यादा गुस्सा आने लगता है और वो फेटस को मारने लगता है।
जॉन से पीटता हुआ फेटस काफ़ी नशे में होता है, तो वो सोचता है कि मुझे फेटस ने, फेटस जो मैं हूँ, मुझे ना जॉन ने नहीं, उसके भाई बॉब ने मारा है शायद, वो यही सोचता है। और अचानक वहाँ पे बॉब आ जाता है और बॉब देखता है कि एने जो है वो अकेले है जॉन के साथ, क्योंकि फेटस वहाँ पे मार खा के जा चुका होता है। लेकिन जॉन जो होता है दोस्तों वो बॉब को नहीं देखता और सोचता है कि एने के साथ अब मैं रहूँगा रूम में। पर अचानक बॉब की एंट्री होती है और वो कहता है कि भैया तुम यहाँ क्या कर रहे हो। अब जॉन उसे बताता है कि मैं अपनी गर्लफ्रेंड का वेट कर रहा था, वो आने वाली है। तो जॉन बॉब कहता है अच्छा तुम्हारी गर्लफ्रेंड ने तुमने बताया नहीं। अब बॉब उस पर जोर डालने लगता है कि मुझे अपनी गर्लफ्रेंड से मिलाओ। तब जॉन कहता है कि ठीक है, तुम एक ये पार्टी में आ जाना और वहाँ पे मिल लेना। तो एक स्टेज शो होने वाला होता है दोस्तों, वहाँ का वो टिकट देता है उसको और बॉब और एने दोनों बोलते हैं कि हम तीन दोनों आएंगे। अब तीनों वहाँ पहुँचते हैं दोस्तों, जॉन, एने और बॉब। अब वहाँ पे फेटस भी होता है जो कि मार खाने के बाद एने और इन तीनों लोगों से बच रहा होता है कि कहीं ये लोग फिर से मुझे मारे नहीं। अब वहाँ पे पता चलता है कि स्टेज शो में शो कौन कर रही थी दोस्तों, मटिल्डा। अब होती है मटिल्डा की एंट्री, जिसे जॉन ने भगा दिया था। अब जॉन जब मटिल्डा को देखता है तो वो काफ़ी ज़्यादा घूम सा जाता है दिमाग और वो काफ़ी ज़्यादा लव में पड़ जाता है और बहुत ही मुस्कुराहट से उसे देखने लगता है। अब ये सब तो दोस्तों एने और बॉब भी देख रहे हैं। अब एने और बॉब समझ जाते हैं कि मटिल्डा से जॉन प्यार करता था, इसलिए जॉन ने उसे उसे वहाँ से भगा दिया। अब मटिल्डा जो होती है दोस्तों वहाँ पे स्टेज शो कर रही होती है, लेकिन वो फेटस के साथ मिली हुई थी होती है, क्योंकि वहाँ पे नोबेल रिक्वायरमेंट आने वाले होते हैं, मतलब नोबेल के कुछ वर्क्स होते हैं, वो लोग आने वाले होते हैं और वो एंकरिंग करवाना चाहते थे जॉन से। पर फेटस अपना बदला लेता है क्योंकि उसे जॉन ने मारा था और वो सबको बता देता है मटिल्डा की हेल्प से कि वो तो कुछ कर ही नहीं सकता, उसे स्टेज फियर है, वो कुछ नहीं अनाउंस कर सकता है, उसे नोबल रिक्वायरमेंट मत बनाइए, उसमें कोई भी उतना एबिलिटी नहीं है। अब बॉब को पता चल जाता है दोस्तों कि मटिल्डा ने फेटस से हाथ मिला लिया है, तो वो चुपके से वहाँ से निकलने की कोशिश करता है और उसमें इसकी मदद करते हैं कैप्टन हार्डी। कैप्टन हार्डी उसे हेल्प करते हैं वहाँ से निकलने में और वो चुपचाप वहाँ से चला जाता है। जॉन ये देखता है कि अब ये बॉब तो निकल चुका है तो अब मैं फ्री हूँ, तो वो क्या करता है दोस्तों, वो एने से अपना प्रपोजल रखता है, पर एने उसे रिजेक्ट कर देती है। एने उसे रिजेक्ट करके वहाँ से बाहर जा ही रहती है कि अचानक उसे किंग और क्वीन मिलते हैं। किंग और क्वीन काफ़ी ज़्यादा घबराहट में होते हैं क्योंकि इंग्लैंड में कभी भी वॉर हो सकता है। तो एने उन्हें तसल्ली देती कि हम ही जीतेंगे और उसके बाद एने वहाँ से चली जाती है। और इधर दोस्तों फेटस को भी ये पता चल जाता है कि मुझे उस दिन बॉब ने नहीं जॉन ने पीटा था।
अब इधर घर में एक सेलर आता है और उधर जॉन जो है वो काफ़ी ज़्यादा कोशिश करने लगता है एने से लव का इजहार करने में। अब एने भी उसमें इंटरेस्ट दिखाने लगती है और कहती है हाँ यही ठीक है, क्योंकि बॉब तो जा चुका था अब आर्मी में। और अचानक बॉब का उधर से लेटर आता है दोस्तों। अब बॉब के लेटर में लिखा होता है दोस्तों कि मैं एने तुमसे बहुत प्यार करता हूँ और मैं, मैं जल्द ही वापस आने वाला हूँ। पर एने तो अब जॉन से प्यार करती है। अब आगे क्या होता है वो देखते हैं दोस्तों। अब एनी जो होती है वो बॉब के लेटर का रिप्लाई नहीं देती, तो बॉब खुद आ जाता है दोस्तों। अब बॉब खुद आता है तो एनी उससे काफ़ी ज़्यादा नाराज़ होती है, पर बॉब उसे बताता है कि मुझे वहाँ से क्यों जाना पड़ा था और काफ़ी रोता धोता है, तो एनी उसे मान जाती है और फिर वो लोग दोनों लव में पड़ जाते हैं। अब इधर एंट्री होती है दोस्तों स्क्वाड की। स्क्वायर कौन था दोस्तों? वो नेफ्यू था फेस्टस का। अब वो है सो एने को एक बॉक्स देता है और कहता है इसमें मेरी सारी जमा पूंजी है, वसीयत है, तुम प्लीज़ इसे कहीं छुपा दो क्योंकि मेरे भतीजा फेस्टस और उसकी फियोन्सी मटिल्डा उस इस तो बॉक्स को ढूंढ रही है। अब मटिल्डा क्या करती है दोस्तों, इसे एक विंडो सीट में छुपा देती है। इसके बाद अचानक वहाँ पे बॉब आता है और बॉब फेस्टस को लेके आता है और फेस्टस और बॉब जो है वो काफ़ी अच्छे दोस्त हो जाते हैं और वो कहते हैं कि मैं हम लोग रात भर यहीं रहेंगे और हम लोग वाइन भी पियेंगे। तभी वहाँ पे देख जो मटिल्डा होती है वो भी आती है, तो एनी उसे देख करके काफ़ी ज़्यादा गुस्सा हो जाती है और वहाँ से निकल जाती है दोस्तों। तभी वहाँ पे स्क्वायर डेरेमन आता है और वो देखता है कि फेस्टस यहाँ पे है, तो वो अपना बॉक्स उठाता है और बाहर चला जाता है। उसे देख लेता है फेस्टस और उसके पीछे चलने लगता है। मटिल्डा भी उसके साथ चलने लगती है और अगले दिन खबर आती है दोस्तों कि स्क्वायर मर गया। स्क्वायर के मरने के बाद दोस्तों मटिल्डा जो होती है वो काफ़ी ज़्यादा गुस्से में आ जाती है और एनी जो है वो अपना जाकर चेक करती है कि क्या सच में वो बॉक्स उन्हें नहीं मिला, वो गुस्से में क्यों थी मटिल्डा। जब वहाँ देखती तो एनी देखती कि वहाँ पे बॉक्स है और उस बॉक्स में एक वसीयत है और स्क्वायर ने सारी प्रॉपर्टी एनी के नाम के कर दी है और कुछ एक दो घर जो हैं वो किसके नाम पे थे दोस्तों, फेस्टस के नाम पे, जिससे वो आयासी ना कर सके और सही इंसान बन सके। अब फेस्टस के पास कुछ घर बन बच जाते हैं और वो उसी में खुश होना पड़ता है उसको, क्योंकि एनी के नाम सारा स्क्वायर ने अपनी प्रॉपर्टी कर दी थी। अब नोबेल के अंतिम में ये दिखाया जाता है दोस्तों। अब फेस्टस जो है दोस्तों वो समझौता कर लेता है और मटिल्डा से शादी कर लेता है। फेस्टस और मटिल्डा की शादी हो जाती है और इधर एनी काफ़ी खुश थी और एनी और बॉब की भी अब इंगेजमेंट हो जाती है और वो लोग दोनों इंगेज हो जाते हैं। इधर बच जाता है तो दोस्तों जॉन। जॉन क्या करता है, वहाँ पे स्पेन में एक वॉर होने वाला होता है, वहाँ पे वो भर्ती हो जाता है और ये खबर आती है कि अब जॉन नहीं बचा और यहीं पे हमारी यह नॉवल ख़त्म होती है दोस्तों। आपको मेरी एक्सप्लेनेशन कैसी लगी कमेंट सेक्शन में बताएं और इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। मैं आपसे मिलूंगा नेक्स्ट स्टोरी में। आपने मुझे पूरा सुना इसके लिए धन्यवाद। Thank you दोस्तों, मिलता हूँ नेक्स्ट स्टोरी।